हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने हमारे चैनल पर। मैं हूँ कमलेश। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि कैसे आप जो है एक्सेल में डेट को Automatically Writes कर सकते हैं। तो आपको दो तीन सिंपल मेथड बताऊंगा और फिर उसके बाद बताऊंगा कि अगर आपको फंक्शन के थ्रू ऑटोमेटिकली अगर रेट डेट को राइट्स करना है तो कैसे आप इसको एक्सेल में कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, ताकि आपको इस तरह के नए नए वीडियो डेली देखने को मिल सके। तो फ्रेंड्स, हम जैसे एक्सेल में या गूगल शीट में किसी भी डेटा में जब हम काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हम चाह रहे हैं कि हमें बार बार जो है ना डेट को टाइप ना करना पड़े मैनुअली। तो उस केस में हम चाहते हैं कि कोई हमारे पास ऐसा मेथड हो जिसके थ्रू जो है ऑटोमेटिकली वो डेट वहाँ पर आ जाए। तो मैं आपको स्टार्ट करता हूँ पहले सिंपल मेथड के थ्रू कैसे हम इसको करेंगे। तो यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल आज डेट आप देख रहे हैं कि ट्वेल्व मई है, तो यहाँ पर मैं टाइप करूँगा मैनुअली ट्वेल्व मई। तो सिंपल और आसान तरीका जो हम नॉर्मली एक्सेल में यूज़ करते हैं। तो ये मैंने टाइप किया और इसको मैंने ड्रैग कर दिया। एक तो ये तरीका है कि आपने यहाँ पर डेट टाइप की और इसको आपने इस तरह से यहाँ पर ड्रैग किया तो ये डेट यहाँ पर आ गई। अब दूसरा मेथड क्या है, मैंने यहाँ पर ट्वेल्व मई लिखा है ना, तो इसमें सिंपल एक मेथड ये हो जाएगा कि भाई इसमें हमने इक्वल टू किया और इस डेट को सेलेक्ट किया और इसमें प्लस वन कर दिया, तो अब क्या हो जाएगा, ये थर्टीन मई हो जाएगा। अब इसको हम ड्रैग करेंगे तो एक तरीका ये भी है कि आपने यहाँ पर क्या किया कि पहले यहाँ डेट मैनुअली आप टाइप की, एक उसमें ऐड किया तो ये थर्टीन हो गया और इसको आपने ड्रैग किया तो एक तो ये है कि आपने इस तरह से इसको किया। तीसरा तरीका क्या है, आपने यहाँ पर टाइप किया टुडे, तो टुडे फंक्शन क्या करता है कि आज की डेट हमें निकाल के दे देता है। तो इसको भी आप ऐसे, अब इसको क्या करना पड़ेगा, आपने फंक्शन यूज किया तो इसको आपको पहले वैल्यू में पेस्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ कंट्रोल सी करेंगे, फिर राइट क्लिक करके इसको आप जो है वैल्यू में पेस्ट करेंगे। अब ये हो गया। अब इसको भी आप ड्रैग करेंगे तो ये भी यहाँ पर रिजल्ट इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। अब इसके बाद अगला कौन सा आप ट्राई कर सकते हैं, यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं नाउ इंटर, ये भी सेम वैसे ही है, इसको भी आप, अब इसको भी आप वैल्यू में पेस्ट करेंगे और इसको ड्रैग करेंगे फिर से आप, जैसे मैंने उसमें बताया। तो यहाँ पर टाइम भी आपको शो हो रहा है, तो विद टाइम के साथ ये रिजल्ट देता है हमें। तो इसको आप ड्रैग करेंगे तो ये इस तरह से इसका रिजल्ट भी आता है। अब एक तरीका और क्या है कि फॉर एग्जांपल यहाँ मुझे किसी मंथ के तीस दिन के हिसाब से मुझे डेट चाहिए, तो उसके लिए क्या करूँगा मैं यहाँ पर एक मैं आपको दूसरा मेथड बता रहा हूँ यहाँ पर। तो ये मैंने यहाँ पर इसका मैं थोड़ा फ़ॉन्ट साइज बढ़ा दूँ ताकि आपको दिखे थोड़ा।
तो यहाँ पर क्या है, एक तो ये फोल्डर और यहाँ डेट मैंने रख दी बारह मई। अब ये थोड़ा एडवांस फ़ंक्शन आपके लिए हो सकता है, इसको आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब क्या किया मैंने, एक तो मैंने ये वैल्यू में रख दी कि मुझे इस कॉलम में तीस मतलब तीस डेट चाहिए, यानी कि किसी भी मंथ की हो सकती है। लाइक अगर मई का मैं लेके चलूँगा, जैसे बारह मई है तो तीस डेट यहाँ पर ये हमें दिखाएगा। अब कैसे होगा, चलिए इसको सीख लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ट्राई करूँगा फ्रेंड्स सीक्वेंस फ़ंक्शन को। तो सीक्वेंस फ़ंक्शन क्या करता है, अब रोज़ तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, रोज़ के लिए हम यहाँ पर तीस ये वाला हम लेंगे। हम चाह रहे हैं कि जो तीस यहाँ पर जो डेटा है रोज़ का, वहाँ पर ये डेटा हमें दिख जाए। तो यहाँ पर हम डबल कॉमा यूज़ करेंगे। फिर यहाँ पर हम, क्योंकि स्टार्ट हमारा डेट कौन सा रहेगा, वो रहेगा ट्वेल्व मई, तो इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और इंटर प्रेस कर दूँगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, वन टाइम में ही देखिए हमारा पूरा रिजल्ट आ गया है। अब इस फंक्शन ने क्या किया, अब देखिए यहाँ पर तक तो डेट आई है, बट यहाँ से डेट में नहीं आया। तो इसके लिए हम कैसे ठीक करेंगे, पहले मैं इसका साइज़ इंक्रीज़ कर दूँ फॉन्ट का। हाँ, तो ये इस फॉन्ट में आया है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और नंबर फॉर्मेट्स में आएंगे। फिर डेट में हमें आना है, क्योंकि डेट का हमें फॉर्मेट सही रखना है। तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डेट का फॉर्मेट ये है, तो इसलिए मैं यहाँ डेट का फॉर्मेट कोई भी अभी रख लेता हूँ फॉर एग्जांपल, जस्ट आपको समझाने के लिए। तो ये रख लिया मैंने इस तरह से। आप इस तरह से भी दिखा सकते हैं इसको। डेट का फॉर्मेट आप कोई एक रख दीजिए जिस तरह से आपको यहाँ नीड है। तो इस सबको मैं एक था ही फॉर्मेट रख देता हूँ। डेट का हम यहाँ रख लेते हैं, जैसे इस तरह से भी रख सकते हैं। डेट के यहाँ बहुत सारे फॉर्मेट है, तो मैं यहाँ पर आपको नॉर्मली जैसे ये वाला फॉर्मेट ले लेते हैं जिसमें हमें पूरा इस तरह से डेटा यहाँ पर दिख गया। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक तो मैंने आपको पहला तरीका बताया कि आप कैसे डेट को राइट करके उसको ड्रैग कर सकते हैं। फिर मैंने आपको बताया कि उसमें आप प्लस वन करेंगे तो उसको भी आप इस तरह से रख सकते हैं। मतलब दो तीन मेथड मैंने आपको बता दिए हैं। और चौथा जो आखिरी मैंने आपको बताया, ये बताया मैंने आपको सीक्वेंस फंक्शन के थ्रू। तो यहाँ पर क्या हुआ, अगर मैं इसको काउंट करूँ इस तरह से, तो आप यहाँ देखिए नंबर जो इसका आ रहा है वो आ रहा है थर्टी, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि तीस। क्योंकि यहाँ तीस क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर आप देखें इस फंक्शन में, तो हमने यहाँ चाहिए था कि तीस का हमें यहाँ पर तीस डेट चाहिए हमें, और यहाँ पर ट्वेल्व मई मैंने ये स्टार्ट रखा था। अब जैसे इसको एक एग्जांपल से और समझते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे नेक्स्ट मंथ का अगर चाहिए, जैसे यहाँ पर है मार्च का हम ले, सॉरी जून का हम चाहिए यहाँ पर, तो जून मैंने कर दिया। अब ये वैल्यू में क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर हमने, हमें यहाँ पर इसका रेफरेंस को ठीक करना पड़ेगा।
अब क्यों ऐसा हुआ? अब ये करंट डेट के हिसाब से ले रहा है, एक बार चेक कर लेते हैं इसको। अच्छा, क्योंकि मैंने यहाँ पर मंथ लिख दिया तो मंथ नहीं है, आपको पूरी प्रॉपर डेट लिखनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आ गया एक जून मैंने लिख दिया यहाँ पर। तो एक जून जैसे मैंने लिखा तो ये वन टाइम आपको करना है। जैसे यहाँ पर कोई भी आप डेट इनपुट करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको रिजल्ट निकाल के यहाँ पर दे देगा। तो इसको आप क्या है अपना एक फिक्स कर सकते हैं, आपको बार बार ये ड्रैग ना करना पड़े। इस तरह से आप यहाँ करेंगे तो ऑटोमेटिक इसके हिसाब से ये चीज़ यहाँ पर चेंज होती रहेगी। तो ये देखिए तीस दिन का डेटा निकाल दिया। अगर मैं यहाँ पर किसी अदर मंथ का भी अगर रखूँ, लाइक अगर जुलाई यहाँ टाइप करता हूँ तो आपके हर महीने के लिए हो जाएगा, तो आपको बार बार ये चीज़ यहाँ करनी नहीं पड़ेगी। तो देखिए ऑटोमेटिक यहाँ चेंज हो गया, क्योंकि हमने सीक्वेंस यहाँ टाइप किया तो सीक्वेंस में अभी तीस मैंने रखा हुआ है। अगर आप चाहें तो इसके डेज आप कम कर सकते हैं, लाइक अगर फिफ्टीन करेंगे तो फिफ्टीन का ही आपको डेटा यहाँ पर शो होगा, और टेन करेंगे तो टेन का आपको शो होगा। तो जितना आप यहाँ से डिक्रीज करेंगे इंक्रीज करेंगे उसके हिसाब से रिजल्ट हमें निकाल के यहाँ पर देगा। तो ये फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही था। तीन चार एग्जाम्पल के थ्रू मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि कैसे जो है आप किसी भी डेट को ऑटोमेटिकली राइट कर सकते हैं, वो भी एक्सेल में, और बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से आप इस चीज़ को एक्सेल में कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। तो मिलता हूँ जल्दी ही, आऊँगा एक नए वीडियो के साथ आपके सामने। तब तक के लिए आप खुश रहें और अपना ध्यान रखें। Thank you.